बुद्ध जेन्ति को पावन अवसर मा यज सभामा उपस्तित यहां हरू सबै लाई संपूर नेपाल बासी हरू लाई रविश्व का सबै स्रधालू जन लाई लुम्बिने को पवित्र भूमिबाट बुद्ध पुर्णिमा को धेरेई धेरेई शुप कामना मुझे पहले भी वैशाग पुर्णिमा के दिन बगवान बुद्ध से जुड़े दिव्य स्थलो पर उनसे जुड़े आयोजरों में जाने का आउसर मिलता रहा है और आज भारत के मित्र नेपाल में भगवान बुद्ध की पवित्र जन्मसली लुमिनी आने का ये सवभाग मिला है कुछ देर पहले माया देवी मंदिर में दर्शन का जो आउसर मुझे मिला वो भी मेरे लिए अव विश्मन निया वो जगह जहां स्वयम भगवान बुद्ध ने जन्म लिया हो वहां की उर्जा वहां की चेतना ये अलग ही एहसास है मुझे देखकर भी खुशी हुई कि स्थान के लिए 2014 में मैंने महा बोधी व्रुक्ष की जो सैपलिंग भेट की थी वो अब विक्सित होकर एक व्रक्ष बन रहा है साथियों चाहे पश्वतिनाज जी हो मुक्ति धाम मुक्ति नाज जी हो चाहे जनकपुर धाम हो या फिर लुम्बिनि में जब जब नेपाल आता है नेपाल अपने आध्यात्मिक आशिरवाद से मुझे कृतार्थ करता है साथियों जनकपुर में मैंने कहा था कि नेपाल के बिना हमारे राम भी अधूरे हैं मुझे पता है कि आज जब भारत में भगवान स्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है तो नेपाल के लोग भी उतना ही खुशी महसूस कर रहे हैं साथियों नेपाल यानि दुनिया के सबसे उंचे परवत सागर माथा का देश नेपाल यानि दुनिया के अनेक पवित्र तिर्थों मंदिरों और मठों का देश नेपाल यानि दुनिया की प्राचिन सब्भेता संस्तृति को सहेच कर रखने वाला देश नेपाल आउदा मलाइक कुने राजनिति ब्रह्मन भन्दा अलग आउटा छुट्टे आज्धात्मिक अनुभूति हुन्च भारत और भारत के लोगों ने हजारों सालों से नेपाल को इसी दृष्टी और आस्था के साथ देखा है मुझे विश्वास है अभी कुछ समय पहले जब शेर बहादूर देवबाजी स्रीमति आरजू देवबाजी भारत गए थे और जैसा अभी देवबाजी ने वनन किया बनारस का काशी विश्वना धाम की यात्रा की थी तो उन्हें भी ऐसी ही अनुभूती भारत के लिए भी होना बहुत स्वाभावीक है साथियों ये सांजी विरासत ये सांजी संस्कृति ये सांजी आस्ता और ये सांजा प्रेम यही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है और ये पूंजी जितनी समृत्य होगी हम उतने ही प्रभावी डंग से साथ मिलकर दुनिया तक भगवान बुद्ध का संदेश पहुंचा सकते हैं दुनिया को दिशा देशकते हैं आज जिस तरह की वैश्विक परिस्तित्या बन रही हैं उसमें भारत और नेपाल की निरंतर मजबुती होती मित्रता हमारी गनिश्टता संपूर्ण मानवता के हित का काम करेगी और इसमें भगवान बुद्ध के प्रती हम दोनों ही देशों की आस्ता उनके प्रती असीम स्रद्धा हमें एक सुत्र में जोडती है एक परिवार का सदस्य बनाती है भावी और बहनों बुद्ध मानवता के सामोहिक बोध का आवतरण है बुद्ध बोध भी है और बुद्ध शोद भी है बुद्ध विचार भी है और बुद्ध समस्कार भी है बुद्ध इसलिए विशेस है कि उन्होंने केवल उपदेश नहीं दिये बलकि उन्होंने मानवता को ग्यान की अनुभूती करवाई उन्होंने महान भैववशाली राच्य और चरम सुक्स विधाओं को त्यागने का साहस किया निच्चित रुप से उनका जन्दम किसी साधारन बालक के रूप में नहीं हुआ था लेकिन उन्होंने हमें ये एहसास करवाया कि प्राप्ति से भी ज्यादा महत्वा त्याग का होता है त्याग से ही प्राप्ति पुन्ण होती है इसलिए वो जंगलों में वीचरे उन्होंने तब किया शोध किया उस आत्मसोध के बाद जब वो ग्यान के सिखर तक पहुँचे तो भी उन्होंने किसी चमतकार से लोगों को का कल्यान करने का दावा कभी नहीं किया बलकि भगवान बुद्ध ने हमें वो रास्ता बताया जो उन्होंने खुद जीया था उन्होंने हमें मंत्र दिया था अप्प दीपो भव भिखवे अप्प दीपो भव भिखवे परिच्छ भिखवो ग्राहम मद बचो नतू घौरवाद अर्थात अपना दीपक स्वयम बनो मेरे बचनों को भी मेरे प्रति आदर के कारण ग्रहन मत करो बल्कि उनका परिखण करके उन्हें आत्म साथ करो ताथियो बगवान बुद्ध से जुड़ा एक और विशय है जिसका मैं आज जरूर जिक्र करना चाहता है वैशाग प्रणिवा का दिन लुम्मिनी में सिधार्थ के रुपे बुद्ध का जन्म हुआ इसी दिन बहुत गया मैं वो बहुत प्राप्त करके भगवान बुद्ध बड़े और इसी दिन कुशी नगर में उनका महा परिनिर्वान हुआ एक ही ती थी एक ही वैशाग पुर्णिमा पर भगवान बुद्ध की जीवन ग्यात्रा के ये पड़ाव केवल संयोग मात्र नहीं था इसमें बुद्धत्व का वो दार्षनिक संदेश भी है जिसमें जीवन ग्यान और निर्वान तीनों एक साथ हैं तीनों एक साथ जुड़े हैं यही मानिविये जीवन की पुर्णता है और संबत है इसी लिए भगवान बुद्ध ने पुर्णिमा की इस प्रवित्र तीथी को चुना होगा जब हम मानिविये जीवन को इस पुर्णता में देखने लगते हैं तो विभाजन और भेदभाव के लिए कोई जगह नहीं बचती तब हम खुद ही वसूध है कुटुप गम की उस भावणा को जीने लगते हैं जो सरवे भवन्तु सुगिन से लेकर भवतु सब्वमंगलम भवतु सब्वमंगलम के बुद्ध उपदेश तक जलगती हैं इसलिए भववल गौलिक सीमाओं से उपर उठकर बुद्ध हर किसी के हैं हर किसी के लिए है साथ क्यों भगवान बुद्ध के साथ मेरा एक और समन्द भी है जिसमें अद्वूत संयोग भी है और जो बहुत सूखद भी है जिस स्थान पर मेरा जन्व हुआ गुजरात का वड़नगर वहां सदियों पहले बउद्ध सिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र था आज भी वहां प्राचीन अवशेस निकल रहे हैं जिनके समरक्षन का काम जारी है और हम तो जानते हैं हिंदुस्तान में कई नगर ऐसे हैं कई शहर कई स्थान ऐसे हैं जिसको लोग बड़े गर्व के सार्थ उस राज्य के काशी के रुप में जानते हैं भारत के विशेस्ता रही है और इसलिए काशी के समीप सार्णात में मेरी आत्मियता आप भी जानते हैं भारत में सार्णात बोध गया और कुशी नगर से नेकल नेपाल में लुबमिनी तक ये पवित्र स्थान हमारी सांजी विरासत और सांजे मुल्यों का प्रतीख है हमें इस विरासत तो साथ मिलकर विक्षित करना है और आगे सम्रुद्ध भी करना है अभी हम दोनों देशों के प्रधान मंत्रियों ने यहां इंडिया इंटरनेस्टल सेंटर पर बुद्धिस कल्चर और हरिटेज का शलान्याद भी किया है इसका निर्मान इंटरनेस्टल बुद्धिस कंपुद्रेशन ओफ इंडिया द्वारख किया जाएगा हमारे सहियोग के इस दसको पुनाने सपने को साकार करने में प्रधान मंत्री देवबाजी ने उनका अहम योगदान है लुम्बिनी डेवलप्मेंट ट्रस्ट के अध्यक्षिय रूप में उन्होंने इंटरनेस्टल बुद्धिस कंपुद्रेशन को इसके लिए जमीन देने का निर्ड़े लिया था और अब इस प्रोजेक को पुरा करने में भी उनकी और से पुरा सयोग किया जा रहा है इसके लिए हम सभी रधे से उनके आभारी हैं मुझे खुसी है कि नेपाल सरकार बुद्ध सरकीट और लुम्बिनी के विकास के सभी प्रयासों को सयोग दे रही है नेपाल में लुम्बिनी मिज्यम का निर्माण भी दोनों देशों के साजा सयोग का उदारण है और आज हमने लुम्मिनी बुद्धिश उनिवर्सिटी में डॉक्टर बाबा साब अम्बेर कर चैर फ़र बुद्धिश स्टडिश स्थापित करने का भी निरेड़ा लिया साथियों भारत और नेपाल के अनेक तिर्थों ने सद्यों से सभ्यता, संस्कृती और ज्यान की विशाल पनंपरा को गती दी है आज भी इन तिर्थों में पुरी दुनिया से लाखों स्रत दारूहर साल आते हैं हमें भविश में अपने इन प्रयासों को और गती देरी होगी हमारी सरकारों ने भरवा और सौनौली में इंटिग्रेटर चेक पोस्ट बनाने जैसे फैसले भी लिये है इसका कान भी शुरू हो गया है ये इस पोस्ट बनने के बार बॉर्डर पर लोगों के आवागमन के लिए सुभीदा बढ़ेगी भारत आने वाले इंटरनेशनल स्टूरिस जादा आसानी से नेपाल आ सकेंगे साथ ही इससे व्यापार और जरूरी चीजों के टांस्पोर्टेशन को भी गती मिलेगी भारत और नेपाल दोनों ही देशों के बीच मिलकर के काम करने के लिए ऐसी अपार संभावनाए है हमारे इन प्रयासों का लाप दोनों देशों के नागरिकों को मिलेगा साथियों भारत और नेपाल बीच को संबन्द हिमालय जस्ते अटल छे और हिमालय जती के पुरानों छे हमें अपने इन स्वाभावित और नैसर्गी ग्रिस्तों को हिमालय जितनी ही नई उचाई भी देदी है खान पान गीत संगीत पर्वत योहार और रिती रिवाजों से लेकर पारिवारी संबन्दों तक जिन रिस्तों को हमने हजारों सालों तक जिया है अमुने साइंस टेक्नोलोजी और इंफ्रास्टेक्टर जैसे नए ख्षेत्रों से भी जोड़ना है मुझे संतोष है कि इस दिशा में भारत नेपाल के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम कर रहा है लुम्बिनी बुद्धिष्ट उनिवर्सिटी, काठमंडू उनिवर्सिटी और त्रिभिवन उनिवर्सिटी में भारत का सहयोग और प्रयास इसके बड़े उदारन है मैं इस छेत्र में अपने आपसी सहयोग के विस्तार के लिए और भी कई बड़ी संभावनाएं देखता हूँ हम इन संभावनाओं को और भारत नेपाल के सपनों को साथ मिलकर साकार करेंगे हमारे सक्षम युवा सभलता के सिखर पर बढ़ते हुए पूरी दुनिया में बुद्ध की सिख्षाओं के संदेश वाहाग बनेंगे चाथियों भगवान बुद्ध का कथन है सुपबुद्धम प्रभज्जन्ती सदा गोतम सावका एसम दिवाच रतोच भावनाए रतो मनों अर्थात जो हमेशा मैच्टरी भावना में सद भावना में लगे रहते हैं गवतम के वे अन्वाई हमेशा जागरत रहते हैं यानि वही बुद्ध के वास्तिविक अन्वाई है इसी भाव को लेकर आज हमें पूरी मानोता के लिए काम करना है इसी भाव को लेकर हमें संसार में मैत्री भाव को मजबूत करना है भारत रण नेपाल बिच को मित्र ताले यस मानिविय संकल पलाई पुरागर्न यसे गरी मिलेर काम गरी हने कुरामा मलाई पुर्ण विश्वास्चर इसी भावना के साथ आप सभी को एक बार फिर से वैशाग पुर्णिमा की अनेक अनेक शुपकामना है नमो बुद्धाया नमो बुद्धाया नमो बुद्धाया